गौतम अदानी अदानी समू के मुख्या इन्हें अगर भारते अरब पतियों के मुख्या कहें तो यह कहना गलत नहीं होगा एशिया के सबसे रही शक्स गौतम अदानी अब दुनिया के टॉप टेन अमीर व्यक्तियों की लिस्ट में चौथे नंबर पर आ गये हैं जी हां ये सौटका सच है और आज सौटका बात में बात उस खबर की जिसने हर भारती का सीना कर्व से और चोड़ा कर दिया है नमस्कार मैं हूँ नेहा बातम फॉप्स की रियल टाइम लिस्ट के मुताबिक गौतम अदानी 112.6 अरब डॉलर की नेट वर्थ के साथ टॉप 10 बिलिनेज की लिस्ट में एक पायदान आधे बढ़ते हुए चौथे नमबर पर पहुँच गए हैं जबकि लंबे समय से इस पायदान पर बौजूद Microsoft के Bill Gates खिसक कर पाच्वे पायदान पर आ गया है Gates की नेट वर्थ कम होकर अब 103 अरब डॉलर रह गई है जबकि इसी लिस्ट में शामिल दूसरे भारतिय उद्योपती Reliance Industries Limited के चेर्मन मुकेश अंबानी तस्वे नमबर पर बने हुए हैं उनकी नेट वर्थ 87.11 अरब डॉलर है Tesla और SpaceX के CEO Alan Musk शीर्ष अरब पत्यों की इस लिस्ट में टॉप पर बने हुए हैं 230.4 अरब डॉलर नेट वर्थ के साथ बस दुनिया के सबसे अमीर शक्स हैं वहीं फ्रांस के रपती Bernard Arnold 148.4 अरब डॉलर के साथ दूसरे और Amazon के Jeff Bejos 149.2 अरब डॉलर के साथ दुनिया के तीसरे सबसे अमीर रखती हैं लेकिन इस वीडियो में बात उस सफर की उस शक्स की जो जीरो से हीरो रंग से राजा और कुछ नहीं से सब कुछ बन गया गौतम अडानी 24 जून 1962 को जन में कॉलेज ड्रॉप आउट गौतम गुजरात से हैं उनके छे भाई बेहन हैं एक लोवर विर्डिल क्लास फैनली की ही तरह अडानी का परिवार पोल इलाके के शेट चौल में रहता था उन्होंने सेट सीन विर्डियाले से स्कूली पढ़ाई पूरी की लेकिन फिर पढ़ाई के बीच में ही छोड़कर वो 100 रुपे लेकर मुंबाई आ गे सब्सक्रा सोचिये 100 रुपे से शुरुवात करने वाला शक्स आज दुनिया के सबसे अमीर व्यत्यों में से एक है हीरे का ब्रोकरिज आउट्फिट खोल लिया पहले साल कंपनी से खूब फायदा हुआ भाई मंसुक लाल के कहने पर गौतम मुंबाई से एंदाबाद आ गये और उनकी प्लास्टिक की कंपनी में काम करने लगे साल 1988 में गौतम अडानी ने अडानी एक्सपोर्ट लिमिटेड की नीव रखी शुरू में कंपनी ने अग्निकल्चर कमोडिटीज के सेक्टर में काम किया धीरे दीरे कंपनी का कारोबार बढ़ता गया इसके बाद अडानी पावर जेनरेशन और ट्रांसमिशन, खनन, कोल ट्रेडिंग, गास वित्रन में काम किया और खूब दॉलत कमाई साल 1995 में अडानी की कंपनी को मुद्रा पोर्ट के संचालन का कॉन्टरक्ट मिल गया इसके बाद अडानी का कारोबार तेजी से फलने फूलने लगा मुद्रा पोर्ट आज निजीक शेतर का सबसे बड़ा पोर्ट बन गया है गौतम अडानी ने साल 1996 में अडानी पावर लिमिटर बनाई अडानी ने जहां भी हाट डाला काम्याबी मिली इसके बाद साल 2010 में उन्होंने इनोनीशा में माइनिंग का कारोबार शुरू किया साल 2008 में वो अरबपतियों की लिस्ट में शामिर हो गया साल 1977 में गौतम के पास एक स्कूंतर था लेकिन आज उनके पास तीन निजी जेट्स हैं एक रिपोर्ट के मुताबिक अडानी के पास 2009 बंबाडियर चालेंजर 605 2013 आंब्रियर लेगसी 650, हौकर 850XP और अगस्ता वेस्ट लैंड हेलिकॉप्टर भी है इसके लावा अडानी के पास BMW 7 सीरीज, लिमजीन, एक रॉल्स रॉयस गोस्ट और एक फरारी है अडानी के पास अपना प्राइवेट जेट भी है साल 2020 में अडानी ने दिल्ली लुटियन्स के उपेड पोश्ट लाखे में 400 करोड में आलिशान बंगला खरीता था पत्नी पेटी डॉक्टर है और अडानी पाउंडेशन की हैड है अडानी के दो बेटे करण और जीत है अडानी का परिवार हमेशा उनके साथ रहता है एक कम्प्लीट सामली डान की तरह वो आज भी रात का खाना अपने परिवार के साथ खाना पसंद करते हैं परिवार के साथ एंड़ाबाद में रहते हैं यकीनन जुक्की जोपडी से अपने सफर के शुरुवात करने वाले गौतम आज करोडों इंदुस्तानियों की इंस्पिरेशन है। और सौचा का बात में हम ऐसी ही एकदम सची कहानिया बिना किसी जूट के, बिना कसी फरेब के आपके सामने ले कराते हैं। फिलाल इस वीडियो में इतना ही, हमें दीजिए अजासत, बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए आज तरह।